नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel TET pass all पर। हेलो।
हाँ सर जी नमस्ते।
हाँ नमस्ते, कौन?
रमेश मौर्य सर बोल रहे हैं।
हम्म बताइए।
ठीक है, यही सर कह रहे हैं कि बहुत कंफ्यूजन की बात थी, सो, सोचे सर के यहाँ बात होती तो बढ़िया हो जाता। पता यही सर, यही अनाज डीएलएड वाला जो मामला है,
क्या क्या कंफ्यूजन? हम्म।
ये सर सुप्रीम कोर्ट में है तो वहाँ अमान्य कर दिया कि मतलब ये रेगुलर डीएलएड के बराबर नहीं है।
सुप्रीम कोर्ट में है नहीं, सुप्रीम कोर्ट से फाइनल हो गया।
हाँ वही कह रहे हैं सर।
हम्म।
तो फिर ये लोग दौड़ रहे हैं कि मतलब रिव्यू पिटीशन के लिए कि ऐसे होगा वैसे, क्या सर कहाँ तक ये क्या होगा इसमें?
तो सुप्रीम कोर्ट ने नया क्या किया है? सुप्रीम कोर्ट ने कुछ अलग तो किया नहीं है।
हाँ ये ये तो है, अमान्य भी नहीं किया कि नहीं ये अमान्य है, ये भी नहीं कहा है।
आपका कोई पड़ोसी हो
हाँ।
और उसने जो है आपके पिताजी के प्रॉपर्टी पर कब्जा कर लिया हो, ठीक?
हाँ। हाँ।
तो आप जाएंगे कोर्ट और कोर्ट ने कहा कि ये जो है प्रॉपर्टी आपके पिताजी की है, तो कोर्ट ने कोई नई बात कहा क्या?
नहीं, ये तो वही बात, सही बात बोला भाई।
तो इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई?
नहीं नहीं, सही बात है।
तो NIOS DELED ये कोर्स जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाया, NIOS के थ्रू करवाया।
हाँ।
अब इसके बाद अगला जो स्टेप है वो NCTE का है कि वो बताएगी कि आप जो है कौन सा टेट दे सकते हैं, नहीं दे सकते हैं, आप टीचर बन सकते हैं, कहाँ बन सकते हैं, प्रोफेसर बनेंगे, लेक्चरर बनेंगे, प्राइमरी में बनेंगे, कहाँ बनेंगे, ये सारा चीज़ NCTE को बताना है ना।
हाँ हाँ, वही गाइड वही जारी करा गाइडलाइन।
हाँ, तो जब भी कोई नया कोर्स आता है तो थोड़ा वक्त लगता है, फिर उसके बाद जो है नए नए रूल्स बनते हैं, NCTE हर चीज़ जो है डिक्लेयर करता है, और जब NCTE डिक्लेयर कर देता है उसके बाद वो कानून बन जाता है, नियम बन जाता है, फिर उसके अनुसार चलता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो अभी तो NIOS DELED जो है सत्रह उन्नीस में करवाया गया,
हाँ सत्रह उन्नीस में सर यही है।
तो अभी तो एक तरह से बिल्कुल नया नया कोर्स है, भले आपने कर लिया, आपके लिए तो एक एक दिन कीमती है, लेकिन लेकिन जो है NCTE के लिए तो ये नया कोर्स है ना अन्य कोर्स की तुलना में।
हाँ। नया कोर्स हाँ। हाँ अभी सर नया है।
हम्म अगर आप देखेंगे बीएड के बारे में तो बीएड बहुत पुराना कोर्स है, लेकिन जब इग्नू ने शुरू किया तो इग्नू उससे करने को तो करने लगे लोग, लेकिन कहीं भी शिक्षक भर्ती में उनको लिया ही नहीं जा रहा था।
हाँ। हाँ।
जब भी फॉर्म भरते थे बाहर कर दिए जाते थे।
बाहर कर दिया जाता था हाँ सर।
तो वो लोग भी ऐसे कोर्ट कचहरी लड़े, कोई लाभ नहीं हुआ। फाइनली जो है जब NCTE ने इग्नू के बीएड को अपने यहाँ से लेटर जारी करके वैलिड किया, उसके बाद से इग्नू वाले लिए जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ। हम्म, कोई दिक्कत नहीं, हाँ वही बतिया सर।
तो ये तो तो ये तो सामान्य प्रक्रिया है कि कोई भी नया कोर्स आएगा तो उसके लिए फिर जब NCTE जब तक कुछ लेटर जारी नहीं कर देगी तब तक कुछ होगा नहीं। तो जो लोग कोर्ट जा रहे हैं तो उनको इन चीज़ों से सीखना चाहिए ना कि कोर्ट से कुछ नहीं होता।
हम्म। हम्म।
इग्नू वाले भी नहीं कर पाए थे, करा पाए थे कोर्ट से, क्योंकि शोर बहुत है।
सही है।
नहीं ठीक है सर अब गाड़ी है।
हाँ, कोर्ट कोर्ट का काम क्या है, कोर्ट जब भी कोई जाएगा तो कोर्ट चाहे वो बीएड का मैटर हो, बीटीसी का मैटर हो, शिक्षा मित्र का मैटर हो, सहायक अध्यापक का मैटर हो, एनआईडीएलएड का मैटर हो, कोई भी हो मैटर, कहीं किसी राज्य का हो, आप जब भी कोई भी विवाद जो है शिक्षक भर्ती संबंधित जो भी केस चला है सुप्रीम कोर्ट में, आप देखेंगे तो उसमें उन्होंने एक ही चीज किया है, क्या कि भैया NCTE को बुलाओ।
हम्म। हम्म हम्म।
जब NCTE आई उनसे सवाल जवाब हुआ, तो NCTE ने अपना सारा पक्ष विपक्ष रख दिया और जैसा NCTE ने रखा उसके आधार पर उन्होंने देखा कि क्या है नियम क्या नहीं है, फिर देखते हुए आ, उसके आधार पर जजमेंट दिया।
हम्म। रख दिया।
जैसे अभी बीएड और बीटीसी का मैटर था, राजस्थान राजस्थान जो है हाई कोर्ट ने जो है वहाँ की गवर्नमेंट ने जब विज्ञापन निकाला तो बीएड को मौका नहीं दिया, तो राजस्थान हाई कोर्ट में लोग गए, फिर वहाँ से ऑर्डर लेकर के आए तो सुप्रीम कोर्ट गया।
हाँ बाहर कर दिया।
तो जब सुप्रीम कोर्ट गया तो सुप्रीम कोर्ट सारे दलील सुनी, डीएलएड वाले बीटीसी वालों ने बहुत कुछ कहा कि ये प्राइमरी के लिए एलिजिबल नहीं है, इनका सिलेबस ऐसा है, ये है वो है, दुनिया भर की बातें कही।
हाँ ये तो है सर।
हम्म, तो सुप्रीम कोर्ट ने सारी चीजों को साइड किया, कहा भैया ये हम नहीं सुनेंगे, हमको बस ये जानना है कि जो है नियम क्या है क्या नहीं है।
हम्म।
तो NCTE को बुलाया गया, NCTE की सारी बात हुई, NCTE के सारे नियम खंगाले गए। तो NCTE के पास पाया गया कि इनके पास पावर है नियम बनाने का। तो जब इनके पास पावर है नियम बनाने का तो इन्होंने पावर जो है अपने पावर का यूज करके नियम बनाया है, कोई दिक्कत नहीं है।
सही है।
तो वहां पर तो जितनी दलील थी डीएलएड और बीटीसी वालों की, तो वो सारी दलील सब खत्म हो गए कि भैया NCTE ने अपने पावर के अंडर में सारी चीज किया है, वो दे बना सकती है नियम।
हम्म।
लेकिन जब इस पर वो संतुष्ट हुए तो फिर जो बनाने का नियम है उस पर सवाल खड़ा किया गया। तो उसमें जब जांच किया गया, कोर्ट ने पूरा जांच पड़ताल किया, पूछा, तो उसमें पाया कि जो है सब कुछ सही हुआ लेकिन एक मीटिंग नहीं की गई। तो जो प्रक्रिया थी बीएड को प्राइमरी में लाने की, वो सारी चीज़ तो ठीक थी, लेकिन बस एक मीटिंग नहीं हुआ था, इसको उन्होंने पाया कि यहाँ पर गड़बड़ी थोड़ी सी हो गई है, तो इस वजह से रद्द किया।
हम्म।
तो क्या समझ में आया इन पूरी बातों से कि जो है फाइनली कोर्ट NCTE का ही देखती है, यानी कि NCTE ही सब कुछ है, कोई हाई कोर्ट जाए सुप्रीम कोर्ट जाए, फाइनल मैटर तो NCTE के आधार पर ही होता है।
अच्छा अच्छा। हाँ अच्छा सर जी एक चीज है।
तो रुक जाइए रुक जाइए, कंप्लीट होने दीजिए। तो जब NCTE ने NIOS DELED के लिए आज तक कोई लेटर जारी नहीं किया है तो ये काम NCTE को करना होगा।
हाँ वही करेगी।
अब NCTE आपके कहने से तो चलेगी नहीं, या NIOS DELED वालों के या बीएड वालों के या किसी के कहने से तो चलेगी नहीं।
नहीं नहीं।
वो तो उनको जो आदेश मिलता है शिक्षा मंत्रालय से, वो उसके आधार पर चलते हैं।
हम्म।
तो अब जब जो है शिक्षा मंत्रालय ने ही कराया है NIOS DELED, तो उनको पता है कि कब जो है इसको वैलिड कराना है, कब भर्ती में लेना है, क्या करना है, उस हिसाब से उन्होंने प्लान किया होगा।
सही बात।
तो कोई भी चीज़ समय से पहले कितना भी कोई उछल-कूद कर ले, तो वो चीज़ तो उनके उछल-कूद करने से हो नहीं जाएगा, वो चीज़ अपने समय पर ही होगा।
नहीं होगा। हुँ।
अच्छा, इसको भी हम जो है बार-बार समझाते हैं एक छोटे से उदाहरण से कि एक गाँव में दो भाई होते हैं।
हुँ।
वो दोनों जो है एक दिन दोपहर गर्मी का समय था, दोपहर में पेड़ के नीचे बैठे थे, धूप थी तो पेड़ के नीचे बैठ कर के छाँव ले रहे थे। तो उनमें से एक की नज़र अपने घर पर पड़ती है, सामने घर रहता है। तो दोनों कहते हैं वो दोनों बातें करते हैं, एक कहता है कि भाई हम तो छाँव में बैठ गए, लेकिन हमारा जो घर है वो अभी भी धूप में है। तो दूसरा कहता है हाँ भाई हम तो छाँव में हो गए लेकिन हमारा घर तो अभी भी धूप में है।
हुँ।
तो दोनों प्लान करते हैं चलो भाई हम लोग घर को भी छाँव में करेंगे। दोनों जो है घर को ढकेलना शुरू करते हैं। ढकेलते, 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 ढकेलते शाम हो जाती है और दोनों की नज़र जब पड़ती है तो देखते हैं कि अब तो धूप नहीं आ रहा घर पे।
हुँ। हाँ।
तो एक भाई कहता है भाई भाई हमने तो घर को छाँव में कर दिया। दूसरा भाई भी देखता है, कहता है हाँ भाई हम लोग का घर छाँव में हो गया।
हुँ।
और दोनों एक दूसरे का पीठ थपथपाते हुए चल देते हैं। तो क्या समझ में आया? उन दोनों ने किया? छाँव में घर को उन दोनों ने किया?
नहीं।
नहीं, यानी कि जब समय आया, शाम हुआ, अपने आप हो गया।
हाँ, हाँ।
लेकिन वो दोनों उनको क्या कहेंगे, मूर्ख कहेंगे ना कि मूर्ख जो है ढकेल करके दिन भर धूप में पसीना बहा करके एक दूसरे का पीठ थपथपा रहे हैं कि हमने कर दिया।
सही है खरा सर। हाँ।
तो ये जो लोग कोर्ट जा रहे हैं ये वही लोग हैं कि हमने कर दिया।
हाँ। अ अ
बात समझ में आ गई कि नहीं?
हाँ, ये तो है सर। लेकिन अभी सर जो कह रहे हैं कि ये NCTE जो गाइडलाइन जारी करेगी, अभी तो इस पे कुछ किया नहीं मान लीजिए अब कब करेगी, कब करना है, ये तो भाई उसी वही जान पाएगी मतलब कब करना है, कब नहीं करना है।
अब अब एक चीज़ बताइए कि आपने अगर जो है कुछ प्लान किया है तो वो चीज़ जो है किसी के कहने से आप रोक नहीं देंगे।
हुँ। नहीं रोक देंगे।
और किसी के कहने से आप जल्दी नहीं कर देंगे, क्योंकि वो आपका प्लान है ना।
तो अपने सही बात है सर जी।
तो जो चीज़ जो है शिक्षा मंत्रालय ने बनाया है, हम्म, NIOS DELED किस ये जो लोग कोर्ट कचहरी कर रहे हैं, क्या इन लोगों ने कहा था NIOS DELED कोर्स लाइए?
हुँ।
नहीं ना।
नहीं, वो तो भाई <chuckles>
ये कोर्स ऐसा बताइए, कोई संगठन बताइए जिसने धरना किया हो, कोर्ट कचहरी किया हो कि NIOS DELED जो है कोर्स कराया जाए, ऐसा तो था नहीं।
नहीं, ऐसा नहीं था।
तो ये लेकर कौन आया? जो लेकर के आया तो वो कुछ प्लान करके किया होगा ना।
ये तो हाँ। एकदम सर किया होगा प्लान।
तो जिसने प्लान करके किया होगा तो वही जानता है ना कि उसने क्या-क्या प्लान किया है। और जो प्लान किया है तो वो अपने प्लान के अनुसार हर काम करेगा ही।
<chuckles> सही बात है।
बाकी जिसको उछल कूद करना हो करता रहे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
<chuckles> सही कह रहे हैं सर।
बस देखिए दो तरह के लोग हैं, एक जो है जो बंदर की तरह उछलने वाले हैं, बस कुछ भी उनके दिमाग में आ गया, किसी ने कुछ भी कूड़ा कचरा डाल दिया, कोई कुछ भी बोल दिया, उसकी बातों में आकर उछल कूद करने लगे।
हुँ। हुँ। हुँ।
दूसरे लोग होते हैं जो सामान्य तौर पे तो वो परिस्थितियों को देखते हुए शांति से धैर्य रखते हैं और सही समय आने पर काम करते हैं। आपने अपने घर में सुना होगा पिताजी से, दादाजी से, जिससे भी, कि आंधी में बैठकर बिताना चाहिए। सुना है कि नहीं?
सही बात।
आंधी में क्या कहते हैं हम घर के बड़े बुजुर्ग, क्या करना चाहिए आंधी आए तो? बैठ करके बिताना चाहिए ना।
हम्म हम्म।
आंधी आई है, आप कितना भी उछल कूद कर लीजिए, आप कुछ नहीं बचा पाएंगे, बल्कि आप जो उछल कूद करेंगे तो आंधी के साथ आप भी जो है उड़ जाएंगे, नुकसान ही होगा।
उड़ जाए सही है।
तो इसलिए वो कहा जाता है कि आंधी जब आए तो बैठ के बिताना चाहिए, शांति से पहले आंधी को चले जाने दीजिए, जो तूफान आया हुआ है उसको गुजर जाने दीजिए।
हम्म,
अब जब वो गुजर गया तो फिर अब जो है जो करना है कीजिए। तो उछल कूद करने से कोई मतलब नहीं है, कोई फायदा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट गए, उससे क्या मिला? हुआ ये कि कुछ राज्य जो है अपने मन से जो कर रहे थे, NIOS DELED को दे भी रहे थे, अब वो भी जो है रुक गया, वहाँ
हाँ हाँ। रुक गया सर, बिहार में वही था, वो भी रुक गया।
रुक गया। तो जहाँ जो हुआ भी था, नियुक्ति पाया भी था, अब उसको भी बाहर करा दिए लोग।
हाँ हाँ,
कोई फायदा हुआ? कुछ नहीं।
कोई फायदा कोई फायदा नहीं सर।
कम से कम जब सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर नहीं आया था तो जिस भी तरीके से गलत जानकारी दे के या जो भी टेट या सी टेट देकर पास करके प्राइवेट में तो कम से कम चले जा रहे थे, नौकरी उसके बेस पर कर ले रहे थे। प्राइवेट वाले भी जान गए कि भैया ये तो सुप्रीम कोर्ट से जो है बाहर हो गए हैं। अब प्राइवेट वाले भी इनको जो है इनके टेट को सी टेट को मान ही नहीं रहे हैं।
बाहर हो गया हाँ। नहीं मारे तमाम लोग सर किए पास है, कोई दिक्कत नहीं है।
नहीं पास हैं लेकिन वो वैलिड नहीं है ना, दिक्कत क्यों नहीं है, वो वैलिड नहीं है।
वैलिड हाँ वही बतिया सर कर रहे हैं।
तो पहले तो प्राइवेट वाले कम से कम जो है चलो भैया टेट सी TET pass हो, ठीक है ना, ये ट्रेनिंग भी किया है, टेट सी टेट कुछ भी पास, अपने यहाँ प्राइवेट में नौकरी दे रहे थे।
हम्म।
अभी तो वो भी जान गए हैं कि इनका जो टेट सी टेट है वो वैलिड है ही नहीं है, ये एलिजिबल है ही नहीं है। तो हुआ क्या, अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार लिए कि नहीं मार लिए?
मार लिए तो।
तो पहले जो है बिना नियम कानून को जाने कहीं नहीं जाना चाहिए। हमसे जितने लोगों ने बात की, हमने लगातार कहा, सबका एक ही कहना है कि फला राज्य ले रहा है, ये राज्य ले रहा है, यहाँ नहीं ले रहा है, ऐसा क्यों वैसा क्यों। हम तो हमेशा समझा है भैया जो ले रहा है वो अपनी मर्जी से ले रहा है, वो अलग बात है कि नियम तो है नहीं, वो अपने यहाँ दे रहा है तो इसका ये मतलब नहीं कि कोई अगर दान कर रहा है तो आप जो है दूसरे व्यक्ति का भी कॉलर पकड़ के कहिए तुम भी दान करो जबरदस्ती, ऐसा तो होगा नहीं।
हम्म, नहीं।
दान जबरदस्ती नहीं कराया जाता, जिसकी जो इच्छा। तो कोई राज्य अगर दे रहा है अपनी मर्जी से दे रहा है तो वहाँ लेते रहिए। बाकी अन्य राज्यों से कहेंगे कि वो दान कर रहा तुम भी करो, तो वो तो कर नहीं देगा। बल्कि जो है हुआ क्या, आप जबरदस्ती करने की कोशिश किए गए सुप्रीम कोर्ट, उससे अपना नुकसान कर बैठे। तो जो भी लोग कोर्ट कचहरी जा रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, उनका मुख्य उद्देश्य जो है वो हम लगातार बताते रहते हैं, ये लोग हैं कौन।
हम्म,
इनका उद्देश्य क्या है कि प्राइवेट में नौकरी करने जाएंगे दो हज़ार चार हज़ार पाँच हज़ार, आठ हज़ार, इससे ज़्यादा नहीं मिलने वाला।
हम्म हम्म।
जहाँ भी नौकरी कर रहे होंगे इसी के आसपास पा रहे होंगे, निन्यानवे दशमलव नौ परसेंट यही पा रहे होंगे, इससे ज़्यादा नहीं पा रहे होंगे।
हाँ यही है सर। हम्म।
तो अब क्या है कि नेताजी बन गए, जानते हैं कि पूरे भारत में चौदह पंद्रह लाख ऐसे कैंडिडेट हैं, वो जिस भी राज्य के हैं दो चार लाख तो उन्हीं के राज्य में होंगे। अब नेताजी बन के फेसबुक पर पोस्ट डाल रहे हैं, हम धरना कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं, हम हाई कोर्ट में हैं, हम सुप्रीम कोर्ट में हैं, चंदा दो। अब कल्पना कीजिए कि पाँच पाँच सौ रुपये भी अगर लेते हैं एक एक व्यक्ति से, चौदह पंद्रह लाख लोग हैं, चौदह पंद्रह लाख में से अगर एक आध लाख भी लोग दे दे रहे हैं पैसा, तो कितना पैसा आ जा रहा है।
बहुत है सर।
तो अब उस कल्पना कीजिए जो व्यक्ति अगर पाँच हजार की नौकरी करेगा प्राइवेट में, वो भी खूब रगड़ रगड़ के नौकरी करवाते हैं, और बारह महीने एक साल करेगा नौकरी तो साठ हजार पाएगा। और उसने अगर चंदा लिया पाँच पाँच सौ रुपये, चौदह पंद्रह लाख में से अगर एक लाख ने भी अगर उसे चंदा दे दिया तो एक लाख गुणे पाँच सौ कर लीजिए,
हम्म। सही है।
करोड़ों का खेल है कि नहीं है?
वो तो है ही है सर।
तो अब बताइए क्यों ना नेतागिरी किया जाए, और उसमें ये भी फायदा, पैसा तो आ ही रहा है।
हम्म।
अब उनको लोग जानने लगे, आगे जाकर के वो नेताजी बन जाएंगे, कहीं सांसद विधायक के लिए जो लोग पहचान भी गए हैं और पैसा भी आ गया है, तो यही लोग तो फिर जाके आगे बनते हैं सांसद विधायक। और फिर आप लोग कहेंगे कि भैया सांसद ऐसा है, विधायक ऐसा है, इनको ओल्ड पेंशन मिलता है, ये कोई काम नहीं करते हैं, तो इनको बनाया किसने? आप ही और हम लोग ना पैदा करते हैं इनको।
सही है कह रहे हैं सर।
दूर तक लोग सोचेंगे नहीं, हर चीज की जानकारी रखेंगे नहीं, और खुद ही गलती पर गलती करके फिर बाद में कहेंगे कि अरे सरकार ऐसी है, तो सांसद ऐसा है, तो विधायक ऐसा है, सब करती आम जनता है।
हम्म। सही बात है।
भाई वहां जिसको आप भेज रहे हैं तो आप ही ना भेज रहे हैं। अब वो कुछ कर रहा है तो भी आप जिम्मेदार हैं, कोई चीज नहीं कर रहा है तो भी आप ही जिम्मेदार हैं।
सही है।
आपने जिसको भेजा उसको जांचा परखा कितना कि वो कितना जो है करेगा क्या नहीं करेगा।
लेकिन सर अब देखने में यही लग रहा है जब जब आदेश आया सुप्रीम कोर्ट का सर, तो जो आप सर बताते हैं कि मतलब ये जाएगा प्री प्राइमरी, तो ऐसा लग रहा कि नहीं अब प्राइमरी नहीं प्री प्राइमरी में जाएगा।
हम्म। हम्म।
<laughs> है।
तो ये कोर्स हम शुरू से बता रहे हैं कि ये कोर्स सिर्फ इसलिए लाया गया क्योंकि RTE एक्ट कहता है कि सभी शिक्षक ट्रेंड होने चाहिए, और वो 31 मार्च 2019 को समय पूरा हो रहा था।
हाँ।
तो ये जो शर्त था RTE एक्ट का, इसको पूरा करने के लिए जो है ये कोर्स लाया गया। और इस कोर्स को जब लाया गया तो ये हुआ कि भाई हमें सिर्फ गवर्नमेंट सेक्टर तो देखना नहीं, हमको तो पूरा देखना है, चाहे एडेड हो चाहे प्राइवेट हो।
हाँ, कोई भी हाँ।
तो सबको ट्रेंड करने के लिए ये कोर्स ला दिया कि मिनिमम जो है NIOS DELED करा दिया जाएगा ये कोर्स, तो सारे ट्रेंड हो जाएंगे, एक शर्त पूरी हो जाएगी। अब फिर दूसरा पॉइंट बनाया गया कि हम जो है सरकारी में लेकर आ रहे हैं प्री प्राइमरी, वहां पर टीचरों की जरूरत भी होगी, तो अभी तक कोई ऐसा कोर्स नहीं है जो प्री प्राइमरी के लिए बना हो, तो इसीलिए इसको दो वर्ष का ना रख करके अट्ठारह महीने का रखा गया कि ये कोर्स बाद में प्री प्राइमरी में हम इसको ले लेंगे।
हम्म।
और चूँकि दो वर्ष का रख देंगे तो ये तो फिर अपर लेवल के लिए लड़ाई लड़ने लगेंगे, वहाँ पर डिमांड करने लगेंगे, तो इसीलिए इसको अट्ठारह महीने का ही शुरू से रखा गया कि बाद में हम इनको प्री प्राइमरी में लेंगे।
हम्म।
तो प्री प्राइमरी गवर्नमेंट तैयार कर ही रही थी, ये हमको आपको तो तब पता चला जब राष्ट्रीय शिक्षा नीति आया।
हम्म।
लेकिन जब आया तो उसके पहले वो तैयार भी तो किया जा रहा था ना, उसके लिए जो प्लानिंग की गई होगी उनको तो पता था ना कि हम क्या प्लान कर रहे हैं।
उनको सर पता था वो तो कर रहे हैं तो उनको पता है।
तो तो जब उनको सब पता था तो उसी प्लान को जो है दिमाग में रख करके हर चीज करते हुए आगे बढ़े, इसीलिए उन्होंने अट्ठारह महीने का रखा। कोई ये छोटी मोटी गलती थोड़ा कि गलती से हो गया है अट्ठारह महीना, ये ये सोच समझ करके अट्ठारह महीने का बनाया ही गया है।
नहीं वो तो सही बात सर है।
अब इसको कोई माने चाहे मत माने, सच्चाई यही है। ये हमारे आपके घर में रखा हुआ टेबल पर गिलास नहीं है कि जब मन किया उठा के यहाँ रख दिए, जब मन किया वहाँ रख दिए।
वहाँ रख दे सही बात सर।
कोर्स तैयार कर रहे थे तो किस उद्देश्य से तैयार कर रहे हैं, क्यों एक साल का रहेगा, क्यों दो साल का रहेगा, क्यों अट्ठारह महीने का रहेगा, वहाँ पर पूरा डिसाइड करके कि हम कौन सा कोर्स बना रहे हैं, किस लिए बना रहे हैं, कितने टाइम का रहेगा, क्या सिलेबस रहेगा, सब पूरा प्लान करके तब किया गया होगा ना। तो कोई अगर कोई ये जो है बात करता है कि अट्ठारह महीने का क्यों है, नहीं ये दो साल का है, तो मूर्खों जैसी बातें कर रहा है।
सही।
इसमें कोई if but शुरू से था ही नहीं। कोई भी चीज़ तैयार किया जाता है एकदम स्पष्ट होता है। और नोटिफिकेशन आप पढ़ेंगे जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन था उसमें साफ साफ इसमें लिखा हुआ था कि ये अट्ठारह महीने का है, दो वर्ष का नहीं।
हम्म। हाँ उसे
हाँ, दो वर्ष का कंफ्यूजन कहाँ से आया? जितने विज्ञापन आए अखबार में उसमें लिखा हुआ था सत्र, सत्रह उन्नीस, उस सत्र को लोगों ने दो वर्ष मान लिया कि ये दो वर्ष में पूरा करना है, ये लिखा है, और उन्होंने उसको समझ लिया कि ये दो वर्ष का कोर्स है। कंफ्यूजन यहाँ से हुआ लोगों में। नहीं तो ऑफिशियल आप वेबसाइट पे जाकर चेक कीजिए या कोई भी पुराना ऑफिशियल विज्ञापन निकाल के देखिए जो गवर्नमेंट की तरफ से है, जो अन्य कोई ने छपवाया है या किसी अखबार वाले ने छापा है कोई न्यूज वगैरह, हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, हम ऑफिशियल बात कर रहे हैं। तो वहाँ पर स्पष्ट था शुरू से कि अट्ठारह महीने का है। तो अट्ठारह महीने का प्राइमरी के लिए एलिजिबल नहीं है, कोई कितना भी हाथ पर मार ले प्राइमरी में तो नहीं मिलेगा मौका। ये बनाया ही गया है प्री प्राइमरी के लिए। और मात्र जो है अब ये कौन सा फरवरी है ना खत्म होने जा रहा,
हाँ सर फरवरी।
जुलाई अगस्त, इससे ज़्यादा नहीं टाइम लगेगा।
है। है।
जुलाई अगस्त तक NCTE उम्मीद है कि niosdeled के लिए गजट जारी कर देगी नया, और उसमें क्लियर कर देगी कि ये प्री प्राइमरी के लिए है एलिजिबल।
अरे सर अगर उसी में रख देगी तब भी सही हो जाएगा।
हाँ तो वो आ जाएगा, बस दो चार महीने शायद और लगे, आ जाएगा। niosdeled बनाया ही गया है इसी उद्देश्य से कि जो अनट्रेंड टीचर हैं वो ट्रेंड हो जाएं और इनको गवर्नमेंट सेक्टर में प्री प्राइमरी में मौका देने के लिए, चूँकि प्ले एलकेजी यूकेजी नया कोर्स शुरू कर रहे हैं तो यहाँ पर भी तो टीचर चाहिए ना। तो अब जो है यहाँ पर किसको रखेंगे, कोई टीचर ट्रेनिंग पहले से ऐसा बना नहीं था, तो इसी को उस हिसाब से प्लान कर दिए।
सही बात है सर।
तो हम्म।
अब अगली वर्ष सर करें कि अगली बार से जो है यही एनटीटी वाला डलवाए हैं मतलब जैसे जो टेट करवाती है सर हम लोग दिए हैं जो सर
हम्म।
वो अगली बार से फार्म भरवाए थे एनटीटी का।
और डी तो सर जो अब जो अगली बार न जैसे आज 2024 से 2023 में सर आया था फरवरी में
समझे नहीं आपकी बात। क्या चीज़?
एनटीटी का कोर्स सर।
हाँ।
तो ये जो जैसे हम लोग दिए हैं टेट वाला वही जो है अधिकारी जो है निकाले इसका विज्ञापन ये प्री प्राइमरी के लिए उसमें ठीक लिखा था ये प्री प्राइमरी के लिए दो वर्ष का कोर्स है।
हम्म हम्म। एनटीटी जो यूपी के अंदर चार कॉलेज करवाते हैं महिलाओं को।
हाँ हाँ वो हमारे एक मास्टर साहब उनकी लड़की कर रही समय लेकिन वही खर्चा वही बीएड कितना सर है।
हाँ, उसका जो है वो शुरू से एनटीटी होता आ रहा है, वो जो है एनटीटी यूपी के अंदर चार कॉलेज हैं, वहाँ से होता है और सिर्फ महिलाओं के लिए ही है वो।
हाँ मैं वो इसमें वो भी दिया था सही कर रहे हैं सर।
हाँ, तो वो जो एनटीटी है वो भी जो है प्री प्राइमरी में ही लिया जाएगा, प्राइमरी के लिए वो भी नहीं है।
उसमें तो स्पष्ट लिखा है सर कि ये प्री प्राइमरी शिक्षक बनने के लिए जो है एनटीटी कोर्स है उसमें वेबसाइट पे दिया भी है।
हम्म। तो सारी चीज़ें स्पष्ट हैं, कहीं if but नहीं है। सुप्रीम कोर्ट जो लोग गए तो सुप्रीम कोर्ट ने भी NCTE के सारी चीज़ों को देख करके स्पष्ट ऑर्डर कर दिया है कि प्राइमरी में एलिजिबल नहीं है।
हम्म,
तो अब जो भी कोर्ट जा रहा है किसी भी कोर्ट में, चाहे वो कहीं जाए, कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला, क्योंकि कोर्ट का काम नियम बनाना नहीं है, कोर्ट नियम नहीं बनाएगी।
हम्म,
कोर्ट ने NCTE के नियम को देखते हुए अपना ऑर्डर दे दिया है। अब जो है NCTE के हाथ में है सब कुछ। NCTE उम्मीद है कि जुलाई अगस्त तक लेटर जारी कर देगी।
ठीक है। ठीक है सर।
ठीक है, तो अभी जो कोर्ट जा रहे हैं उनका क्या कहना है?
ठीक। क्या कहना सर वो तो पैसा बटोर रहे हैं वही मांग रहे हैं जो कर रहे हैं सर।
कह क्या रहे हैं, किस आधार पर मांग रहे हैं पैसा, क्या कहकर?
मतलब वैलिड हो जाएगा और भाई इसमें जो है कुछ अच्छे वकील रखे जाएँगे।
हम्म। अच्छा, मतलब जो पिछली बार सुनवाई हुई उसमें अच्छे वकील नहीं थे।
हाँ।
अच्छा, मतलब मतलब जो है वकील अच्छा या खराब होने से अ, जो है जजमेंट बदल जाता है।
अब देखिए क्या हो। हम्म।
अरे वकील चाहे जो रहे, वकील ने क्या कहा क्या नहीं कहा वो तो उनका अपना जो है तर्क हो गया ना। फाइनली जज जो जजमेंट आता है वो तर्कों पर नहीं आधारित होता है, वो आधारित होता है नियम पर कि पहले से क्या नियम है।
हम्म।
वहाँ बैठा जज सारे नियम जानता है, जो नहीं जानता है तो बुला करके उसकी जानकारी ले लेता है। जैसे NCTE से संबंधित कुछ है तो NCTE को बुला के उसने जानकारी लिया, NCTE ने अपनी जानकारी दे दिया।
हम्म।
अब अगर उससे संबंधित या उसके विरोध में जो भी जिसको कहना है अपना कह दिया, तो फिर नियम को देखते हुए ना वो ऑर्डर आएगा। अब ये थोड़ी है कि सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया तो हम दोबारा केस करेंगे तो दोबारा सुनवाई होगी, कुछ नहीं, कोई फायदा नहीं। जब भी ये लोग कोर्ट जाएँगे तो एक डेट दो डेट जैसे ही लगेगा, उसमें जैसे ही कोर्ट की जानकारी में आएगा कि ये मैटर पहले फाइनल हो चुका है, वो खारिज होगा और कुछ नहीं होगा।
हम्म।
भाई आप कोर्ट जाएँगे तो शुरू में पहले दिन नहीं ना चेक हो जाता है कि ये क्या मैटर है क्या नहीं है।
आप केस जो है दाखिल होगा, वो तो वहाँ बाबू वगैरह बैठे होते हैं।
सही।
आप जो केस लेकर दाखिल करते हैं तो उसका जो चार्ज होता है, जो उसका फॉर्मेलिटी होता है, वो पूरा करा के आपका केस जो है दाखिल कर देते हैं। लेकिन जब फाइनली दाखिल हो जाने के बाद जज के सामने जाता है और जज को जानकारी होता है कि ये मैटर पहले हो चुका है फाइनल, तो वो सुनते ही नहीं है। तो ये तो सामान्य प्रक्रिया सब जानता है, लेकिन फिर भी ये लोग कह रहे हैं कि हम ये करा देंगे, अच्छे वकील करेंगे। तो ये अच्छे वकील वगैरह नहीं बोलेंगे तो फिर पैसा कैसे मांगेंगे, लोगों को बेवकूफ़ कैसे बनाएंगे? वकीलों, अच्छे वकील फलाना ढिकाना ये बातें बोल करके, चूंकि हर व्यक्ति जो है कोर्ट कचहरी के बारे में जानता नहीं वहाँ क्या होता है कैसे होता है, तो ज़्यादातर लोग जो है दे देंगे, चलो पाँच ही सौ तो देना है, एक ही हज़ार तो देना है, दे देंगे। और ऐसे ही पाँच सौ एक हज़ार ले लेकर के आप कल्पना कीजिए कि पाँच सौ रुपये आपको एक लाख लोग दें, कितना हो जाएगा?
<laughs> बहुत पैसा सही बात।
पाँच सौ के आगे तीन जीरो बढ़ा देना, यानी टोटल पांच जीरो हो जाएंगे। हम्म पांच के आगे पांच जीरो कितने हो गए?
सही हाँ। जीरो जीरो पाँच करोड़
अब कल्पना कीजिए कि पाँच सौ और उसमें जो है, अरे सॉरी, एक हजार पे हम जोड़ रहे हैं, हम एक लाख लोग बोले ना, तो एक लाख में कितने जीरो हो गए?
हम्म। अब एक लाख में वही पाँच जीरो हाँ।
पांच जीरो वहां है और पाँच सौ में दो जीरो, सात जीरो हो गए ना।
हाँ हाँ।
हम हजार पे जोड़ दिए थे, तो सात जीरो और आगे पांच, तो इतना पैसा जब आए, अभी तक हमें लगता है कि जो है आपके अकाउंट में ऐसा कभी नहीं हुआ होगा कि सात जीरो लगा हुआ अमाउंट कोई कभी आया हो।
सही है का हाँ,
आप कल्पना कीजिए, आप कितने दिन लगेंगे आपको इतना पैसा कि आपके अकाउंट में जो पैसा रहे उसमें सात जीरो दिखाई दे।
दिखाइए नहीं देगा।
तो पूरे जीवन में बड़े बड़े लोगों के अकाउंट में इतना पैसा नहीं होता कि सात जीरो लग जाए।
सही है सर।
तो आप कल्पना कीजिए कि जब सात जीरो यहाँ पर जो है सिर्फ एक हम बड़ा वकील करेंगे, हम कोर्ट से ले लेंगे, ये कर लेंगे, प्रवचन देने से ही हो जा रहा है। अभी हम तो मिनिमम की बात कर रहे हैं, चौदह पंद्रह लाख लोग हैं, हम एक लाख की बात कर रहे हैं सिर्फ।
सही है।
हम एक ही लाख लोगों की बात कर रहे हैं कि एक लाख लोग देंगे तो सात जीरो लग जाएगा पांच के बाद जो है। तो इतना पैसा आ रहा है तो क्यों ना कोई करे, और वो भी कौन पैसा वापस करना है किसी को, या कौन आएगा हिसाब मांगने?
पैसा कहाँ वापस होगा? प-
ना पैसा कभी वापस होता है, ना कोई हिसाब किसी को देना होता है।
पैसा कहाँ वापस सर होगा?
अगर एक बार भी जो है सात जीरो लग गए अकाउंट में, उसके बाद नौकरी मिले न मिले क्या फर्क पड़ता है। <laughs> इसी उद्देश्य से तो ये लोग आते हैं कि इसमें जो है कोई हिसाब नहीं देना है और कोई पैसा नहीं वापस करना है और पैसा आना ही है, नुकसान का कोई इसमें है ही नहीं है, फायदे का ही सौदा है, तो चलो किया जाए।
सही है।
अब बहुत सही है ये फायदे का गुणा गणित, आप भी सीख जाइए, ऐसे ही मुद्दा पकड़िए।
सही है क्या?
ऐसे ही बड़े बड़े मुद्दे जिसमें लाखों लोग हों शामिल।
हुँ। हुँ।
अभी देखिए यूपी के अंदर पुलिस भर्ती वाला मैटर था, उसमें दो तीन यूट्यूब वाले कूदे थे। क्यों कूद रहे हैं वो?
हुँ।
वो इसलिए कूद रहे हैं ना कि उनको दिखाई दे रहा है यहाँ सैतालीस लाख बच्चे हैं।
हुँ।
अब वो आ गए लखनऊ में और उन्होंने जो है धरना किया, वहां पर इतने सारे लड़के वो फोटो डालेंगे जा करके, तो उनके यूट्यूब का, उनके नाम का चर्चा तो करेंगे ना।
हुँ। एकदम होगा।
तो हाँ ये जो है फलनवा यूट्यूब वाले हैं, फलनवा कोचिंग वाले हैं, फलनवा सर हैं, चर्चा होते होते अड़तालीस लाख से अड़तालीस लाख बच्चों तक वो पहुंचेगा।
हुँ।
अब उनके यूट्यूब को जो है भले वो बढ़िया पढ़ाते हो ना पढ़ाते हो, कैसा है क्या है, उनका चैनल का प्रचार हो गया कि नहीं हो गया फ्री में?
हो गया।
अपने चैनल का प्रचार करने में सैतालीस लाख लोगों तक पहुंचाने में बहुत खर्चा करना पड़ेगा।
सही बात है।
तो ये जो ये टीवी चैनल वाले हैं, आपको एक छोटा सा उदाहरण बता रहे हैं, जैसे सोनी चैनल का नाम सुने होंगे,
हुँ। सुनिए सर।
सुने हैं ना?
हुँ।
तो उस पर जो है अगर आपको कोई चीज़ का प्रचार करवाना है तो वो जो है तीस सेकेंड का अगर प्रचार आपका दिखाएंगे, तीस सेकेंड का, तो उसका चार्ज है पचास लाख रुपए।
हुँ।
मतलब आपकी कोई चीज को वहां पर वो दिखाएंगे, प्रचार करेंगे तीस सेकेंड, आधा मिनट, तो उसका चार्ज वो पचास लाख रुपए लेते हैं, ठीक है।
हुँ।
अब कल्पना कीजिए कि प्रचार में कितना खर्चा होता है।
हुँ।
अखबार वाले भी ऐसे ही कोई प्रचार छापेंगे, एकदम छोटा सा एक इंच का भी छापेंगे ना तो कई हजार रुपए मांगते हैं।
सही है। हुँ।
किसी कोने में एक आध दो इंच का जगह दे देंगे आपको, उसका जो है कई हजार रुपए लेते हैं अखबार वाले, तो उतना पैसा लगेगा। और यहाँ क्या हुआ, गए लखनऊ, लड़कों के धरना में शामिल हो गए, फोटो वोटो छपा, प्रेस वाले भी आए, उन्होंने भी फोटो खींचा और खूब अखबार में न्यूज आ गया, उनका नाम अखबार में आ गया, फोटो उनका आ गया, फ्री में वो प्रचार हो रहा है कि नहीं हो रहा है? फ्री में हो रहा है ना प्रचार उनका।
सही कहा।
तो ये सब गुणा गणित चालाक लोग जो है वो लोग करवाते हैं, करते हैं, देखते हैं कि क्या क्या फायदा अपना हो रहा है, फायदा देख करके काम करते हैं। नहीं तो किसी कोचिंग वाले को क्या लेना देना है, किसको नौकरी मिल रही है किसको नहीं मिल रही है, उनको तो अपना कोचिंग चलाना है, अपना चैनल चलाना है। लेकिन इसमें ये सब करने से ये फायदा होता है, और ये इसकी बात वो लोग नहीं बताते हैं, अपना फायदा देख करके ये काम करते हैं। तो ऐसे लोगों से दूर रहिए। हाँ, ये सब अगर करना हो आपको भी तो ये सब देखिए, उनसे सीखिए, इस तरह का चीज कीजिए, लाभ उठाइए।
ठीक, नमस्ते सर जी।
चलिए रखते हैं फिर, नमस्कार।